इस पर भी करीब 7,000 करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं Micro Irrigation Fund के आवटन को भी दो गुना करके 10,000 करोड रुपे कर दिया गया है हमने crop loan भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष 16,000,000 करोड रुपे हो जाएगा अब पशुपालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट काड का लाब मिलना शुरू हो गया है यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है किसानों की आर्थिक स्थिति सुद्रे उनकी सामाजिक स्थिति मजबूत हो इसके लिए पूरी इमानदारिशे काम कर रही है साथियों किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन किर्षी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के किसी विशेशग्य, देश के किसी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगाकार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्पन भाव से, नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात, पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूत, कुछ किसानों को समझा नहीं पाए, बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था, लेकिन फिर भी, ये हमारे लिए महत्पूर्पन था, कृषी अर्थसास्त्रियों ने, वैज्या किनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्पूर्पन को समझाने का भड़पूर्प्रयास भी किया, हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से, उन्हें समझाते रहें, अनेक माध्यमों से, व्यक्तिगत और सामुहिक, बाचित भी लगातार होती रही हैं, हमने किसानों की बातों का, उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी, कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था, सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई, दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंड करने का भी प्रस्ताव दिया, इसी दोरान ये विशे माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया, ये सारी बातें देश के सामने हैं, इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा, साथियो, मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए, सच्चे मन से और पवित्र रिदे से कहना चाहता हूँ, कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य, कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए, आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकास पर्व है, ये समय किसी को भी दोस्ट देने का नहीं है, आज मैं आपको, पुरे देश को ये बताने आया हूँ, कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निरने लिया है, इस महिने के अंत में, शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में, इसी महिने में, हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे, साथियों, मैं आज अपने सभी अंदोलन रद किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ, आज गुरु परब का पवित्र दीन है, अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए, एक नई शुरुवात करते हैं, नए शिरे से आगे बढ़ते हैं, साथियों, आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा, एक और अहम फैसला लिया है, जीरो बजट खेती, यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए, देश की बदलती आवश्चक्ताओं को ध्यान में रखकर, क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए, MSP को, MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए, ऐसे सभी विश्वों पर बविश्य को धान में रखते हुए, निनने लेने के लिए, एक कमीटी का गठन किया जाएगा, इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे, किसान होंगे, कृष्व वैज्यानिक होंगे, कृष्व अर्थसात्र होंगे, साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समाप्त करूँगा देही सिवावर मोहे इहे सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर्दी जिये कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटूँ जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवात से मैंने महनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विस्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा महनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार